चलिए दूसरा क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में दे रखा है by Baichung Baichung's fathers is 26 year younger than Baichung grandfather. मतलब बाईचुंग के फादर हैं और वो अपने ग्रैंड फादर से कितने छोटे हैं? 26 ईयर यंगर, यंगर मतलब छोटे को बोलते हैं। एंड साथ ही साथ 29 ईयर्स ओल्डर देन बाईचुंग। अब बाईचुंग के जो पापा हैं वो बाईचुंग से कितने ओल्डर मतलब कितने बड़े हैं? 29 ईयर। और the sum of the age of the all threes, इन तीनों की एज को अगर मैं जोड़ दूं, प्लस कर दूं तो 135 ईयर आता है। What is the age of each one of them, हर एक की एज कितनी है? तो देखिए इसमें ध्यान से देखिए, ये है आप, ये है आपका बाईचुंग, ठीक है। और बाईचुंग के फादर क्या है, चलिए मैं यहाँ से यहाँ रखता हूँ, ये है आपका बाईचुंग। बाईचुंग से बड़े कौन होंगे उसके? बाईचुंग के फादर। और उससे बड़े कौन होंगे? बाईचुंग के ग्रैंड पा, ग्रैंड फादर को ग्रैंड पा बोल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे दोबारा क्वेश्चन पे जाइए, Baichung father is 26 year younger than Baichung grandfather. तो यहाँ पे हम किसको एक्स माने, किसको क्या करें? देखो बाईचुंग के जो फादर हैं उनको अगर मैं एज एक्स ईयर मान लूँ, क्या मान लूँ? एक्स ईयर, वो एक्स साल के हैं। ध्यान से पहली लाइन दोबारा पढ़िए, बाईचुंग के जो फादर हैं, ये रहे बाईचुंग के फादर, बाईचुंग के father is 20 year younger than Baichung grandfather, मतलब ग्रैंड फादर से 26 साल 26 ईयर छोटे हैं, छोटे हैं। तो भैया ये सोचो अगर इनकी एज एक्स है तो इनकी एज कितनी होगी? जी हाँ, x plus twenty six, x plus, तभी जाके तो बड़े हैं, बड़े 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 बाबूजी हैं, तो बड़े बाबूजी तो 26 साल, यहाँ उल्टा बोल रखा था उसको हमने सही तरह से लिख दिया। इसके जो पापा हैं, बाईचुंग के जो पापा थे फादर, वो ग्रैंड पा से 26 साल छोटे थे, छोटे हैं तो वो क्या होंगे? 26 साल बड़े। तो अगर इसके पिताजी की उम्र इतनी थी तो उसके दादा की कितनी हो जाएगी? एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट लाइन में। वहां पे क्या बोला है? 29 ईयर ओल्ड देन बाईचुंग, और उसके जो पापा हैं बाईचुंग से 29 ईयर ओल्ड, 29 ईयर बड़े हैं। अगर उसके पिताजी बाईचुंग से 29 ईयर बड़े हैं तो बाईचुंग क्या होगा? 29 ईयर छोटा, किससे? पापा से। तो पापा की एज है एक्स, उसे माइनस कर देंगे 29। तो हमारे सामने क्या आ रही है? बाईचुंग के फादर एक्स साल के हैं, बाईचुंग के grandfather x plus twenty six के, सही बात है, बड़े तो होंगे। और बाईचुंग अपने पापा से भी छोटा है, हाँ जी, उनसे माइनस कर दिया, तीनों की एज आ गई। तो हम करेंगे let आप लैंग्वेज तो लिख ही लोगे, मैं लिख लेता हूँ Baichung, Baichung's father age, father age कितनी, एक्स ईयर, ठीक है। इसके बाद क्या लेंगे, बाईचुंग्स ग्रैंडपा या ग्रैंड फादर एज कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स ईयर। अब क्या करेंगे, बाईचुंग्स एज, बाईचुंग्स की डायरेक्ट एज आ गई, क्या आ गई, वो आ गई थी आपकी एक्स माइनस ट्वेंटी नाइन, क्योंकि उनतीस साल छोटा है, उसके पापा उनतीस साल उससे बड़े हैं ईयर। बस अब तो क्लियर। तीनों की एज का सम कितना आ रहा है, जी हाँ one thirty five year. The sum of age of all the three. तो कर लीजिए, एक्स इसकी एज प्लस उसके ग्रैंड फादर की एज एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स और प्लस एक्स माइनस ट्वेंटी नाइन, तीनों की एज को प्लस कर दिया, इक्वल कितना आना चाहिए, जी हाँ वन थर्टी फाइव। ये बन गई linear equation with one variable, क्योंकि वेरिएबल एक ही है हर जगह, पावर सबकी एक ही है, तो linear equation वन वेरिएबल बोलते हैं। ब्रैकेट खोलते हैं, एक्स प्लस, बाहर प्लस का है तो कोई साइन चेंज नहीं हुआ, प्लस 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 का बन जाएगा प्लस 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 का ट्वेंटी सिक्स, ये भी क्या बन जाएगा, जी हाँ एक्स और प्लस माइनस माइनस का twenty nine equal to one thirty five. समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। सॉरी ज़रा मैं उसको जूम करना सेट, पर आवाज़ साफ आएगी, चिंता ना कीजिए, मतलब उसको मैं सेट करना भूल गया था, कोऑपरेट कीजिएगा। एक्स एक्स और एक्स, ये देखो ध्यान से, ये क्या है, लाइक टर्म, तो तीनों जुड़ जाएंगे थ्री एक्स। ऐसी नंबर्स ट्वेंटी सिक्स और twenty nine plus minus minus, twenty nine में से ट्वेंटी सिक्स गए टू, साइन क्यों आया माइनस का आपको पता ही है, इक्वल टू वन थर्टी फाइव। अब ट्वेंटी सिक्स सेवन एट नाइन, यहाँ मैंने कुछ गड़बड़ करी, क्या गड़बड़ करी है, जी हाँ नाइन में सिक्स गए तो थ्री बचना था, अभी जाएगा उस तरफ तो बन जाएगा three x equal to one thirty five, जी हाँ प्लस का थ्री और वन थर्टी एट बन गया three x, x is equal to one thirty eight divided by three, divide करेंगे तो कितना जाएगा, थ्री सिक्स जा, सॉरी थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन आया, फिर थ्री सिक्स जा एटीन, तो x की वैल्यू आपकी आ गई फोर्टी सिक्स। अब हम सबकी एज निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें निकालना क्या है, सबकी एज निकालनी है। सबकी एज निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, हमें पता तो है। तो बाईचुंग्स फादर, बाईचुंग्स फादर, बाईचुंग के फादर कितने थे भाई? एक्स ईयर के थे, तो एक्स तो यही है, तो वो तो हो गया फोर्टी सिक्स ईयर। ठीक है, इसे मैं यहाँ लेता हूँ बाईचुंग फादर फोर्टी सिक्स के। अब बाईचुंग के ग्रैंड फादर कितने थे? एक्स में ट्वेंटी सिक्स प्लस कर देंगे तो आ जाएंगे बाईचुंग के grand father X plus twenty six, तो फोर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स करेंगे तो कितना आ जाएगा? सिक्स और six twelve, carry one, six seventy two. तो बाईचुंग के फादर कितने हो गए? सेवेंटी टू। और बाईचुंग सॉरी बाईचुंग के फादर इतने फोर्टी सिक्स, और उनसे बड़े कौन है? बाईचुंग के ग्रैंड फादर सेवेंटी टू। चेक कर लीजिए, इसमें से इसको माइनस करके ट्वेंटी सिक्स का गैप आएगा। फिर बचा बाईचुंग, बाईचुंग की एज कितनी निकलेगी? बताया था हमने, एक्स माइनस ट्वेंटी नाइन। तो एक्स की वैल्यू थी फोर्टी सिक्स, माइनस करेंगे ट्वेंटी नाइन, तो अब बताइए कितना जाएगा? सिक्स में तो कैरी करा सिक्सटीन, सिक्सटीन से नाइन गया आपका सेवन, यहाँ से थ्री, थ्री में से टू गया वन, तो बाईचुंग की एज कितनी आ गई? सेवनटीन। बात समझ में आ गई होगी। तो इसे एक सीक्वेंस में लगाते हैं। बाईचुंग तो सबसे छोटा है, बाईचुंग की एज है सेवनटीन, तो बाईचुंग के फादर, बाईचुंग फादर कितने हैं? वो हैं आपके फोर्टी सिक्स, और बाईचुंग के ग्रैंड फादर कितने हैं? उससे बड़े वो कितने हैं? जी हाँ, सेवेंटी टू। इनसे बड़े ये और इससे छोटा ये। क्वेश्चन में रिपीट करके चेक कर लीजिए, आंसर इज यही है। तो आगे मिलते हैं दूसरी वीडियो में। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, समझिए। देखिए यहाँ से देखने के बाद आपको लगेगा कि मुझे आ गया, और आप इसे प्रैक्टिस नहीं करोगे। फिर जब कभी कभी आपके पास कभी टेस्ट में या पेपर में कहीं आ गया, आपको लगा मैं कर लूँगा, और वहाँ पे जाके आप सोच में पड़ जाओगे कि क्या क्या था, क्या था, क्या था, क्या था। तो इस क्वेश्चन को एक बार अच्छे से देखिए, फिर इस बंद कर दीजिए किताब को, अपने आप करने की कोशिश कीजिए, पूरा ट्राई कीजिए, नहीं आता फिर देखिए, और देख के उतारिए मत, देखिए कहाँ पे गड़बड़ हुई, और फिर दोबारा इसे दोबारा रिपीट दोबारा चेक कीजिए। जब तक आप पूरे क्वेश्चन को अपने आप सॉल्व नहीं करते तब तक आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि मैथ्स मांगती है प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।